गेस कीजिए कौन सा जानवर है? भाई मैंने तो गेस किया था कुत्ता, लेकिन अगर आप इसे कुत्ता समझकर खेलने की कोशिश करेंगे तो बस गए आप काम से। What's up guys, मैं हूं Rahul Jagtiani और आज मैं आपको England के ग्रामीण इलाके में, the beautiful countryside of England में लेकर चलूंगा, जहां हम संकर भेड़ियों के hybrid wolves जिसे कहते हैं उनसे मुलाकात करेंगे, उनके बारे में जानकारी लेंगे और नॉट कुत्ते बट hybrid wolves, बहुत फर्क रहता है इनमें। They look similar to dogs but they are very very different, trust me. तो लंदन से सिर्फ 3 घंटे की दूरी पर बाय ट्रेन है lake district national park. ये एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है और इस नेशनल पार्क में काफ़ी छोटे छोटे शहर, छोटे छोटे गांव भी हैं और पहाड़ी इलाका है। तो बस समझ लीजिए England का हिमाचल। तो मैं बम्बई में रहता हूँ, मुंबई जिसे कहते हैं, और यहाँ 2 करोड़ लोग रहते हैं। तो इतना सारा शोर, इतनी धूल मिट्टी, इतना पॉपुलेशन, इतने सारे लोग, इसके बारे में तो आप जानते ही हैं। तो मुझे ऐसे पहाड़ी इलाके में जाना जहाँ हवा पानी साफ हो, धूल मिट्टी नहीं हो, लोग कम हो, तो मैं ऐसे जगहों पर काफ़ी रिलैक्स फील करता हूँ और बड़ा मज़ा आता है मुझे ऐसे हॉलीडेज़ मनाने के लिए ऐसी जगहों पे जाना। तो lake district के ऐसे ही एक छोटे से गांव में जिसका नाम है ए साइड, वहाँ हमें भेड़ियों के साथ चलने का, बाय the way इनका नाम Maska और Kajika है, और इनके साथ चलने फिरने का और इनके बारे में सीखने का मौका मिलता है। तो इन दोनों वुल्व्स की, इन भेड़ियों की पर्सनालिटी बिल्कुल अलग है। जैसे कि होता है कि वुल्व्स में एक सोशल हायरार्की रहती है कि एक लीडर है पैक का और दूसरे जो हैं फॉलोअर्स या डिफेंडर्स रहते हैं। लेकिन काफ़ी क्लोज है ये दोनों, जैसे कि आप देख सकते हैं कि कैसे खेल रहे हैं। तो इनके साथ पहली मुलाकात तब होती है जब ये केज में बंद हों, क्योंकि ये आपको जानते नहीं हैं। तो आपको बस अपना हाथ यूं ऐसे केज पर रखना है ताकि ये आपको सूंघ सकें एंड एक पहचान आपके साथ बना सकें, so they are safe with you. तो इसके बाद ये प्रोग्राम Predator Experience इसे कहते हैं, इसके जो directors या ट्रेनर्स जो हैं Dee and Daniel, and ये इन दोनों भेड़ियों को थोड़ा घुमाते हैं, just so they feel a little free and comfortable in the open. And उसके बाद ही हमें उनके साथ चलने का मौका मिलता है. So safety always comes first, जैसा कि मैंने आपको पहले भी कहा था। तो भेड़ियों की रेपुटेशन काफ़ी ख़राब है।
लोग समझते हैं कि ये काफ़ी अग्रेसिव हैं, लेकिन मैंने ये सीखा है कि अगर आप उन्हें चैलेंज करें, उन्हें भड़काएं, प्रोवोक करें, तो ही ये आपके साथ अग्रेसिव हो जाते हैं। क्योंकि जैसे कि अगर आपने उनके आंखों में आंखें डालकर घूरा है, if you stare at them, look at them in the eyes, तो फिर ये समझते हैं कि आप उन्हें चैलेंज कर रहे हैं, आप उनके टेरिटरी में आके उनको ही चेतावनी दे रहे हैं। So then they tend to get a little bit aggressive. अच्छा, दूसरी बात, अगर आपको इन्हें पेट करना है तो इनके साथ इतना क्लोज जाकर अपनी गर्दन झुकाकर अगर आप करेंगे तो ये आपकी गर्दन पकड़ सकते हैं, तो ये आपको नहीं करना है। If you really want to pet तो थोड़ा आराम से, थोड़ा डिस्टेंस रखकर आराम से थोड़ा पेट कीजिए, then they don't feel so threatened. Just remember कि ये कुत्ते नहीं हैं, इनका बर्ताव बिल्कुल अलग रहता है, so we have to be very careful. लेकिन यहाँ का सबसे बेहतरीन एक्सपीरियंस ये रहा जब हमने इन भेड़ियों के साथ चीखना शुरू किया, हाउलिंग। ये काफ़ी लोगों के लिए एक स्पिरिचुअल और एक इमोशनल एक्सपीरियंस भी रहता है और काफ़ी सारे लोगों की आंखों में आंसू भी आ जाते हैं because it's something very unique. And if you like animals, अगर आपको जानवर पसंद हैं, पेट्स पसंद हैं, तो हालांकि आप इसको पेट के हिसाब से रख तो नहीं सकते हैं, लेकिन फिर भी अगर आपकी वो बॉन्डिंग है एनिमल्स के साथ तो this can be a very beautiful experience. अच्छा, और इनकी जो चीख रहती है, दे हाउलिंग, ये अलग अलग तरह की रहती है। जैसे कि एक सेलिब्रेशन की चीख हो गई, एक अपने टेरिटरी को मार्क करने की चीख हो गई और एक फैमिली बॉन्डिंग की चीख हो गई जो हमने देखी। और उनके कान इतने तेज़ होते हैं कि दूसरे भेड़ियों को इनकी गूंज 7-8 मील की दूरी तक सुनाई देती है। So really really sharp ears, and through an open forest और कंट्री साइड आपको, हमें शायद नहीं लेकिन दूसरे भेड़ियों को 7-8 और कभी-कभी 10 मील की दूरी पर भी सुनाई देती है उसकी गूंज। तो मैं और क्या कहूँ, आप ही देख लीजिए।
Everybody howl as loud as you can at the top of your voice. Trust me, it's going to be worth it. Howl as loud as you can.
तो काफ़ी सारे नई बातें सीखने को मिली और वेरी इंटरेस्टिंग, और इसी बहाने lake district की सैर भी हो गई। तो I hope आपको भी ये एक्सपीरियंस देखकर मज़ा आया हो और नई चीज़ों के बारे में जानकारी मिली हो। तो this was it, and once again मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो को प्लीज़ शेयर भी करें अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने फैमिली के साथ। और अगले हफ्ते मैं फिर आऊँगा एक नए वीडियो के साथ। And until then take care, और as the English say, see you later mate.